Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूँ एंड ये जो डिस्कशन रहेगा ये MNS BSc nursing course 2024 के रिगार्डिंग रहने वाला है। तो एमएनएस के बारे में पहले मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, ये किस चीज़ के लिए है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। बाकी उसके बाद फिर हम लोग इसको डिटेल में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे एंड इसके जो फ्यूचर अपडेट्स होंगे वो भी आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो जब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 2024 के लिए आएगा, रजिस्ट्रेशन जब स्टार्ट होंगे तब आपको इसके बारे में इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। ठीक है, तो एमएनएस का जो फुल फॉर्म है वो है military nursing services. इसमें होता क्या है कि इसको अगर आप क्लियर कर लेते हैं, इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं तो उसके बाद आपको चार साल का जो bsc nursing course है वो अकेडमी में करवाया जाता है, जो भी नर्सिंग अकेडमीज हैं, ठीक है, इंडियन आर्म फोर्सेस की, जैसे कि एएफएमसी में भी होता है, एएफएमसी पुणे जो है, और बाकी आपकी फाइव I think और हैं उसके अलावा, तो टोटल लगभग सिक्स अकेडमीज हैं जहां पे आपको चार साल का bsc nursing course करवाया जाता है। सारा खर्चा जो है वो इंडियन जो आर्म फोर्सेस है या जो इंडियन मिलिट्री है वो उठाती है। ठीक है, इंडियन आर्मी जो है इसका पूरा खर्चा जो है आपका उठाती है, कोई भी आपको यहाँ पर खर्चा नहीं देना होता है, फीस वगैरह कुछ भी नहीं होता। तो चार साल का जो भी आपका खर्चा होता है वो सारा दिया जाता है इंडियन आर्मी की तरफ से। आपको bsc nursing का कोर्स करवाया जाता है, आपकी साथ में ट्रेनिंग भी चलती है, और उसके बाद चार साल के बाद जो है आप यहाँ पर इंडियन आर्मी में एज अ लेफ्टिनेंट ऑफिसर जो है आपकी जॉब यहाँ पर लग जाती है। तो यहाँ पर एक्चुअली दो एडवांटेजेस हैं आपके पास। पहला तो ये कि आपको bsc nursing करने को मिल रहा है एक one of the most reputed institute से जो कि इंडिया में है, एंड मतलब एम्स है, वैसे तो एम्स के अलावा ये भी काफी अच्छे इंस्टीट्यूट्स हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको ट्रेनिंग भी दी जाती है, ठीक है, जो बेसिक ट्रेनिंग होती है जो किसी एक सोल्जर को मिलनी चाहिए वो भी मिलती है आपको। और उसके बाद जो है चार साल जब आपके यहाँ पर पूरे हो जाते हैं अकेडमी में, जब आपका नर्सिंग कोर्स खत्म हो जाता है, तो उसके बाद आपकी कमीशनिंग हो जाती है इंडियन आर्मी में एज अ लेफ्टिनेंट। तो लेफ्टिनेंट की जो रैंक है उसके ऊपर जो है आपके यहाँ पर जॉब होती है। तो मतलब ये है कि गवर्नमेंट जॉब जो है वो भी आपको यहाँ पर चार साल के बाद तुरंत मिल जाती है। उसके लिए आपको अलग से कुछ नहीं करना होता है, सिर्फ पहला जो आपका ये सिलेक्शन प्रोसेस है उसी को क्लियर करना है। तो चार साल के बाद आपकी तुरंत जो यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब होगी वो भी इंडियन आर्मी में एज एन ऑफिसर। ठीक है, तो ये आपका जो है यहाँ पर बेसिक प्रोसेस होता है। अब यहाँ पर इसके बारे में डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो इसका क्या है, एंट्रेंस एग्जाम होता था 2021 तक, लेकिन 2022 से जो है अभी इसका जो सिलेक्शन है वो नीट स्कोर के बेसिस पर होने लग गया। मतलब क्या है कि नीट आपको यहाँ पर नीट का जो एग्जाम है नीट यूजी वो आपको यहाँ पर देना पड़ता है। नीट यूजी का जो स्कोर होता है उसके बेसिस पे आप लोगों की शॉर्टलिस्टिंग होती है। जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई करते हैं अपने नीट स्कोर के बेसिस पे, तो उन नीट स्कोर्स के बेसिस पे एक मेरिट लिस्ट आती है। वो मेरिट लिस्ट के बाद आपका एक इंटरव्यू प्रोसेस होता है। उस इंटरव्यू प्रोसेस को अगर आप जो है क्लियर कर लेते हो और साथ में आपका मेडिकल भी होता है, उस मेडिकल को भी अगर आप क्लियर कर लेते हो, फिर आपका जो है फाइनल रिजल्ट आता है, जिसमें फाइनल रिजल्ट में जिसका नाम आता है वो यहाँ पर सेलेक्ट हो जाता है और फिर जो है वो बाद में अकेडमी ज्वाइन करता है। ठीक है, तो ये इसका जो है शॉर्ट में प्रोसेस होता है।
तो यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर जो आपको चीज़ करनी है वो ये है कि आपको नीट का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। जब नीट का एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, नीट का एग्जाम देना होगा अच्छे से पढ़कर। नीट में जो आपका स्कोर है, अगर मैं आपको बताऊं आपकी रेंज कितनी होनी चाहिए यहाँ पर अगर आपको मेरिट इन होना है, मतलब फाइनल अगर आपको सिलेक्शन चाहिए, because NEET का जो स्कोर है वो यहाँ पर आपको फाइनल मेरिट लिस्ट में अंदर जाने के लिए हेल्प करता है, ठीक है। मतलब जो फाइनल मेरिट बनती है उसमें नीट स्कोर का सबसे बड़ा हाथ है। तो नीट स्कोर जो है आपका, अगर मान लो आपको शॉर्टलिस्ट होना है, उसके बाद आपको मेरिट इन भी होना है, फाइनल मेरिट में भी जाना है, तो कम से कम जो है आपका यहाँ पर स्कोर, मतलब यहाँ पर देखो कैटेगरी वाइज कुछ भी यहाँ पर रिजर्वेशन वगैरह नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि किसी कैटेगरी का ऊपर जाता है किसी कैटेगरी का नीचे जाता है, सबका कॉमन जाता है। तो स्कोर जो है आपका अगर 500 प्लस रहता है तो आप जो है सेफ जोन में रहते हैं, ठीक है। 500 से ऊपर अगर आपका स्कोर रहेगा तो आप आराम से मेरिट इन यहाँ पर हो जाते हो, ठीक है। बाकी शॉर्ट लिस्टिंग आपकी 450 मार्क्स या 460 मार्क्स पर भी हो सकती है, बट लेकिन फाइनल मेरिट में अगर आपको अंदर होना है तो 500 प्लस आपका यहाँ पर स्कोर होना जरूरी है, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई, और बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। बाकी मैं एक एक करके जो है अलग अलग वीडियोस बनाता रहूंगा इसके ऊपर कि आपको किस तरीके से इसकी तैयारी करनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी चाहिए इंटरव्यू के लिए, वो सारी चीज़ें हम लोग फ्यूचर में अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ यानी कि एज लिमिट की बात कर लेते हैं कि कितनी एज के कैंडिडेट जो है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो 2023 के अकॉर्डिंग इन्होंने लिखा है फर्स्ट अक्टूबर 1998 से 30 सितंबर 2006, इसके बीच वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अब 2024 में जब ये आएगा नोटिफिकेशन तो उसमें जो ये डेट है वो आपकी फर्स्ट अक्टूबर 1999 से लेके 30 सितंबर 2007 तक हो जाएगी। तो इसके बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो पाओगे, अदरवाइज आप नहीं हो पाओगे, ठीक है। और दूसरी चीज ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, मेल कैंडिडेट्स अभी अप्लाई नहीं कर सकते 2023 के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग। बट 2024 में क्या पता अगर कुछ भी ऐसा नया अपडेट आता है कि बॉयज एलिजिबल हो जाते हैं इसके लिए, तो उसके बारे में भी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। बट अभी के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो 2023 में पूरा सिलेक्शन हुआ है उसके अकॉर्डिंग बॉयज एलिजिबल यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये आपकी एज लिमिट की बात हो गई। क्लास ट्वेल्थ में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कम से कम होना चाहिए, और उन तीनों सब्जेक्ट में मिला के जो है आपके पास, मतलब इंग्लिश भी होना चाहिए आपके पास ट्वेल्थ में, तो चारों सब्जेक्ट में मिला के आपके पास मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, ठीक है। बाकी आप फिजिकली फिट होने चाहिए, और मिनिमम जो हाइट है आपकी यहाँ पर 152 सेंटीमीटर होनी चाहिए। 152 से अगर आपकी कम हाइट है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो पाओगे। बाकी जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बिलोंग करते हैं उनके लिए 147 सेंटीमीटर जो है वो यहाँ पर दी गई है, ठीक है। तो ये हो गया। बाकी अगर आप S C S T candidate है तो आपके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए। एनसीसी अगर आपने करा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उसका प्रेफरेंस आपको यहाँ पर दिया जाता है। तो यहाँ पर स्क्रीनिंग प्रोसेस लिखा है, तो पहले आपके शॉर्टलिस्टिंग होती है, उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह वेरीफाई होंगे, फिर आपका एक टेस्ट होता है वहाँ पे, test of general intelligence and general English. तो ये एक फोर्टी एमसीक्यू का टेस्ट होता है, एट्टी मार्क्स का टेस्ट रहता है, ठीक है। तो एट्टी मार्क्स का टेस्ट हो गया, और ये फोर्टी क्वेश्चन जो होते हैं वो आपको आधे घंटे में करने होते हैं। तो बेसिक क्वेश्चन होते हैं ये, मैं आपको बता दूंगा किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
और उसके बाद जो आपका एक साइकोलॉजिकल असेसमेंट और इंटरव्यू होता है, उसमें क्या होता है, एक बोर्ड बैठता है वहां पे, मतलब मेंबर होते हैं उस बोर्ड में, एंड वो मेंबर्स जो है वो आपसे अलग अलग क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। तो वो मेंबर्स जो है वो आपके चार भी हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, तो अलग अलग फील्ड से रिलेटेड, वो प्रोफेशन से रिलेटेड होते हैं, मतलब नर्सिंग फील्ड से ही होते हैं। तो वही आपसे जो है क्वेश्चंस वगैरह करते हैं आपकी बेसिक लाइफ से रिलेटेड, ठीक है, आपका बैकग्राउंड वगैरह उन सबसे रिलेटेड जो कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं एंड उसके बेसिस पे वो आपको इवेल्युएट करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपका फाइनली यहाँ पर मेडिकल एग्जाम होता है। मेडिकल एग्जाम में आपको पास होना होता है, यानी कि मेडिकली आप फिट होने चाहिए, आप ना तो ओवरवेट हो, ना ही ना ही आप अंडरवेट हो, ना ही आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सारा मेडिकल जो है चेकअप होता है आपका। और ये जो प्रोसेस है लगभग तीन दिन का होता है पूरा, जिसमें आपका इंटरव्यू और पूरा मेडिकल और जो आपका TOGIGE वाला टेस्ट है, जनरल इंटेलिजेंस वाला, ये तीनों चीजें करवाई जाती है। लगभग तीन दिन का समय लगता है। दिल्ली आपको वहां पर जाना होता है। जब आपका कॉल लेटर आता है इंटरव्यू के लिए तो आपको दिल्ली बुलाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। तो उसके बाद फाइनल सिलेक्शन में आप देख सकते हो, इसमें लिखा है final selection of a candidate will be based on the combined merit of NEET UG score, TOGIGE और साइकोलॉजिकल असेसमेंट एंड इंटरव्यू। तो नीट का स्कोर हो गया और जो आपका 80 मार्क्स का वो वाला टेस्ट है वो कंप्यूटर पे होता है, और उसके बाद जो आपका इंटरव्यू होता है, इन तीनों का स्कोर मिला के जो आपकी फाइनल मेरिट बनती है, ठीक है। और जो इनके कॉलेजेस हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हो, छह कॉलेजेस हैं। एक आपका पुणे में है और AFMC Pune में है, फिर आपका एक कोलकाता में है, एक मुंबई में है, एक न्यू दिल्ली में है, एक लखनऊ में और एक बेंगलोर में है, ठीक है। और यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ सीट्स जो है वो आपकी 220 है 2023 के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये चीज हो गई। और उसके बाद यहाँ पर जो है एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि ये लोग बॉन्ड फिल करवाते हैं। अगर आप अकेडमी ज्वाइन कर लेते हो तो अगर सात दिन तक अगर आपको मतलब वहां से निकलना है, सात दिन तक अगर आपको लगता है कि मेरे से ये कोर्स नहीं होगा या मेरे को किसी वजह से छोड़ना पड़ रहा है, तब तो आपकी कोई पेनल्टी यहाँ पर नहीं लगती है। लेकिन सात दिन के बाद जो है आपको जो है बॉन्ड मनी यहाँ पर पे करना होता है। और बॉन्ड मनी I think शायद ट्वेंटी फाइव लाख रुपीज का है, अभी मैं आपको दिखा दूंगा कहीं पर अगर लिखा है, ठीक है। तो काफी ज्यादा रहता है। तो इसी वजह से जो एक बार ज्वाइन कर लेता है तो उसको पूरा कोर्स खत्म करना ही होता है। अगर वो बीच में छोड़ता है किसी वजह से, ड्रॉप करता है, तो फिर उसको बॉन्ड मनी जो है यहाँ पर पे करना होता है, जो कि काफी ज्यादा हैवी अमाउंट है, ठीक है। ये हो गया। बाकी बस इतना ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। बाकी और भी जो इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आपको मैं आगे वीडियोस में देता रहूंगा, ठीक है। तो मैं बॉन्ड मनी के बारे में देख लेता हूँ, इसमें कहीं अगर लिखा है, आ, वैसे I think मेरे हिसाब से पच्चीस लाख ही है, ठीक है। तो यहाँ पर मेडिकल एग्जाम हो गया, टेस्ट के बारे में हो गया, वेरिफिकेशन हो गया, और ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बॉन्ड मनी के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, बट बॉन्ड बॉन्ड मनी वाला जो नोटिस है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा अपनी अपकमिंग वीडियोस में, तो उसके लिए आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। बाकी इसकी तैयारी आपको कैसे करनी चाहिए वो मैं आपको थोड़ा सा भी बता देता हूँ। पहली चीज़ तो ये है कि अभी आप नीट की प्रिपरेशन करें, जिसको भी एमएनएस में जाना है वो नीट में जितना अच्छा स्कोर लेके आ सकते हैं उतना अच्छा स्कोर लेके आए।
ठीक है, मतलब नीट में आपको कम से कम 500 तो लेकर आना ही है। आप, आप, आप अगर 550 तक पहुंच सकते हो या उससे ऊपर पहुंच सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि भाई इतना स्कोर ले आए तो हम एमबीबीएस ही ना कर रहे, लेकिन आपकी सोच थोड़ी सी गलत है because 500 550 में कहीं पर भी गवर्नमेंट कॉलेज में एमबीबीएस नहीं मिल पाता। बट हाँ, 500 प्लस अगर आपका आता है तो आप यहाँ पर बहुत अच्छा ट्राई ले सकते हो because यहाँ पर आपको 100% गवर्नमेंट जॉब श्योरिटी मिल रही है। उसके बाद आपको कोई भी एग्जाम वगैरह गवर्नमेंट जॉब के लिए नहीं देना अगर आप इस पूरे प्रोसेस को एक बार क्लियर कर लेते हो। और यहाँ पर जो लाइफ है वो काफ़ी अच्छी है because आप फ्यूचर में ऑफिसर बनने वाले हो, तो एक अलग ही एक्सपीरियंस यहाँ पर होता है। ठीक है, नर्सिंग फील्ड में मतलब किसी को भी अगर नर्सिंग फील्ड में जाना है तो इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकती। तो आप नीट के एग्जाम पर फोकस करो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी बहुत अच्छे से पढ़ो। उसके बाद जो जनरल इंटेलिजेंस और जनरल रीजनिंग वाला क्वेश्चन ये जो है और जो इंटरव्यू है, इसके लिए आपको थोड़ा बहुत अपना करंट अफेयर्स वाला जो सेक्शन है, न्यूज़ वगैरह आप देखते रहा करो, आसपास दुनिया में क्या चल रहा है। जैसे आजकल जो है आपका इसराइल का वॉर चल रहा है, इसराइल और पैलेस्टीन का, इन सब चीज़ों के बारे में आपको थोड़ी थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। इस टाइप के क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू वगैरह में पूछे जा सकते हैं। और जनरल इंटेलिजेंस के लिए जो है आप रीजनिंग वगैरह की कोई बुक ले लो, ठीक है, अरिहंत वगैरह की बुक आती है या आर एस अग्रवाल की आती है, तो रीजनिंग के क्वेश्चंस आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हो। या फिर आप जो है थोड़ा बहुत जीके वगैरह जो है, हिस्ट्री वगैरह पढ़ लो, पॉलिटी पढ़ लो, ठीक है, इकोनॉमिक्स पढ़ लो, ये सारे जो सब्जेक्ट्स हैं हिस्ट्री वगैरह के, जीके के सब्जेक्ट्स, वो आपको थोड़े थोड़े पढ़ते रहने चाहिए। ठीक है, तो ये बेसिक चीज़ें हैं जो आपको करनी है। बाकी मैं आपको डिटेल में इसके सिलेबस के बारे में बताऊंगा, तो थोड़ा सा वेट करो। चैनल को जब तक आप सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन को प्रेस कर लो। और अगर आपका कोई डाउट हो तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो। Okay sir, thank you and have a nice day.